Good evening. Last video में हमने कहाँ तक कर लिया था एक बार देखते हैं। और ये वीडियो है क्लास 77, ठीक है। एक बार चलते हैं W3Schools में वापस। हाँ, W3Schools SQL and last हमने कर लिया था sql इंडेक्स कर लिया था। हम कर रहे थे कंस्ट्रेंट्स कर रहे थे, ठीक है। कंस्ट्रेंट में हमने ये सारे कंप्लीट कर लिए थे। उसके बाद लास्ट वीडियो में हमने क्रिएट इंडेक्स या इंडेक्स हमने कर लिया था, ठीक है। आज हमको करना है sql AUTO INCREMENT. क्या होता है ये? स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि हमने पूरा कंप्लीट sql प्लेलिस्ट कवर कर ली है, पूरा sql tutorial हम कवर करते आए हैं सीक्वेंस में, वन बाय वन हर टॉपिक को मैंने अच्छे से डिटेल में बताया है, ठीक है। पहले मैं आप लोगों से एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, ठीक है। अगर मैंने आपकी, आपकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड की है तो ये भी आपकी ज़िम्मेदारी है कि मीन्स मैं भी आप लोगों से चाह रहा हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, कुछ अगर मैं आपकी हेल्प कर पाया हूँ तो। मान लो अगर फिर भी आ, आ, मेरे चैनल से कोई भी वीडियो अपलोड होती है, आपको बोदर ना करे तो नोटिफिकेशन ऑफ कर दीजिए। उसमें क्या है कि मतलब आप बोदर नहीं होंगे। लेकिन वाकई में कोई मेरी वीडियो देख रहा है तो मैं उससे रिक्वेस्ट करूँगा कि Subscribe कर दीजिए, और चैनल की वीडियो अगर आपको बॉदर कर रही हैं तो नोटिफिकेशन ऑफ कर दीजिए। लेकिन ऐसे ही मेरी कंप्लीट प्लेलिस्ट आप देखते रहिए, ठीक है। सो ये एक रिक्वेस्ट थी जो मैंने आपसे की है। सो लास्ट हमने क्या था, क्या किया था, इंडेक्स किया था। अभी करते हैं auto increment. What exactly auto increment क्या है sql में, ठीक है। नाम ही क्या बोल रहा है, AUTO INCREMENT मीन्स अपने आप क्या होगा, इंक्रीज होगा। अब बात आती है किस पे लगाना है। AUTO INCREMENT लगाएंगे हम फील्ड पे, फील्ड बोले तो एट्रीब्यूट, ठीक है। Auto increment allows a unique number to be generated automatically when a new record is inserted into a table. Means क्या है, हम जैसे ही हमने हम क्या करेंगे, मतलब मीन्स हमने टेबल बना रखी है, ठीक है, टेबल क्रिएट करेंगे और उस टेबल में जब हम डेटा इंसर्ट करेंगे, पर्टिकुलर पर्टिकुलर कोई भी पर्टिकुलर एट्रीब्यूट में क्या हो जाए, अपने आप वैल्यू AUTO INCREMENT हो जाए, उसी को क्या बोल रहे हैं हम, AUTO INCREMENT लगाना है पर्टिकुलर एट्रीब्यूट के ऊपर।
और ये हम कैसे डिफाइन करेंगे, इसका स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर हम देखते हैं सबसे पहले माई sql में क्या है। जैसे ही हम टेबल का स्ट्रक्चर बनाते हैं उसी टाइम हम डिफाइन करेंगे कि हमें पर्टिकुलर फील्ड AUTO INCREMENT बनानी है या नहीं बनानी है। और ये लगेगा कहाँ पे, ये AUTO INCREMENT लगाएंगे कहाँ पे, ये उसी पे लगाएंगे जो हमारी प्राइमरी की होगी। प्राइमरी की जैसे ही हमने प्राइमरी की बनाई है, ये देखो सिंटैक्स देखते हैं, क्रिएट टेबल पर्सन, पर्सन्स क्या है, टेबल का नाम, ठीक है, उसमें पर्सन आईडी में हमने डिफाइन किया है प्राइमरी की को, और इसी के साथ हमने क्या लगा दिया है, ऑटो अंडरस्कोर INCREMENT keyword लगा दिया है। ये कीवर्ड क्या करेगा, जब भी ये टेबल बन चुकी है, जब भी यूजर क्या करेगा, वैल्यू इंसर्ट करेगा, तो अपने आप पर्सन आईडी में हर बार वैल्यू इंक्रीज करता जाएगा वन बाय वन, वो उसकी क्या हो जाएगी, पर्सन की आईडी हो जाएगी, ठीक है। अब बात आती है AUTO INCREMENT में, जो सबसे पहली, मान लो ये टेबल बनाया हमने AUTO INCREMENT यूज करके, जैसे ही यूजर फर्स्ट एंट्री करेगा तो उसकी स्टार्टिंग वैल्यू क्या होगी, the starting value of auto increment is one, तो उसमें पर्सन आईडी में स्टार्टिंग वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। और ये क्या करता है, बाय डिफॉल्ट वन बाय वन क्या करेगा, इंक्रीमेंट करता रहेगा, किसमें, माई sql में। तो ये क्या है, AUTO INCREMENT keyword लगाएंगे हम, ऑटोमेटिक इंक्रीमेंट करता रहेगा। और स्टार्टिंग में जैसे ही टेबल क्रिएट हुआ और पहली एंट्री यूजर ने इंसर्ट की, तो इस पर्टिकुलर आईडी में हमारे पास क्या चला जाएगा, वन चला जाएगा, और हर बार क्या करेगा, वन इंक्रीज करता जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट ये क्या बोल रहा है, मान लो हमको स्टार्टिंग में वन नहीं चाहिए, ठीक है, हमें कुछ कोई वैल्यू चाहिए, तो हम क्या कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, alter table persons auto increment equal to hundred. अब इसमें क्या है, इसमें पर्सन्स टेबल है और हमने किस तरीके से लिखा है, ठीक है, अल्टर टेबल के साथ लिखा है। हमको पूरा वापस ऐसे लिखने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली ये समझ जाएगा। अल्टर कर दो भाई इस टेबल में, इसी टेबल में जो भी हमने क्या कर रहा था, प्राइमरी की बनाया था पर्सन आईडी में, वो पर्सन आईडी में ही अपने आप ये लिख रही, वो अपने आप ही सेट कर देगा कि इस पर्टिकुलर टेबल में जो भी प्राइमरी की है विद पर्सन आईडी जैसे यहाँ पे है, उसमें क्या कर दो, स्टार्टिंग वैल्यू का कहाँ से स्टार्ट कर दो, अब हंड्रेड। अब जब भी यूजर कोई भी डेटा इंसर्ट करेगा तो उसकी स्टार्टिंग पर्सन आईडी क्या होगी, हंड्रेड होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट में ये क्या दिखा बता रहा है, ये बता रहा है कि मतलब अगर यूजर इंसर्ट करता है डेटा तो किस तरीके से हम कर सकते हैं। इंसर्ट इनटू कमांड से हम डेटा इंसर्ट करते हैं, पर्सन टेबल के अंदर करना है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, ठीक है। यहाँ पे उसने क्या है, पर्सन आईडी लिखा नहीं, ठीक है, तो पर्सन आईडी में क्या हो जाएगा, अपने आप अपने आप वो क्या कर लेगा कि पर्सन आईडी में AUTO INCREMENT लगा हुआ है। मान लो पहले यूजर ने क्या किया था, दो तक, दो आईडी तक इंसर्ट कर रखा था डेटा, वो थर्ड इंसर्ट करना चाह रहा है, तो थर्ड में क्या हो जाएगा, ये फर्स्ट नेम लास्ट नेम ये उठा लेगा और आईडी क्या उठा लेगा, थर्ड उठा लेगा वो अपने आप। किसमें उठा लेगा, सिंटेक्स फॉर माई sql, ठीक है। अब नेक्स्ट हम क्या देखते हैं, syntax for sql server. SQL server में क्या है, वहाँ पे AUTO_INCREMENT था कीवर्ड, यहाँ पे क्या है कीवर्ड IDENTITY है। काम कैसे करेगा, as it is create table persons person ID, यही क्या है, यहाँ पे इन्होंने क्या लगाया है, IDENTITY keyword लगाया और इसी को क्या बनाया है, प्राइमरी की बनाया है। ये sql सर्वर का सिंटेक्स है, ठीक है। अब IDENTITY में अगर स्टार्टिंग वाला वन है, इसका मतलब है स्टार्टिंग पोजीशन, मीन्स किस पोजीशन से हमें स्टार्ट करना है, ठीक है, the starting value is one, ठीक है। और दो दूसरे वाला वन है वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि मीन्स हमें किस वैल्यू के हिसाब से इंक्रीमेंट करना है, मीन्स एक करना है, दो इंक्रीमेंट करना है। जैसे मीन्स यहाँ पे वन एक के हिसाब से इंक्रीमेंट होगा, मीन्स वन टू थ्री फोर फाइव। अगर यहाँ पे क्या होता, टू होता तो कैसे इंक्रीमेंट होता, दो दो इंक्रीमेंट हो जाता, वन फिर टू नहीं आता, थ्री फिर फोर नहीं आता, फाइव, ठीक है, दो दो के हिसाब से क्या हो जाता, वो इंक्रीमेंट करता। मीन्स हमें इंक्रीमेंट वैल्यू किस हिसाब से करनी है। अब जैसे इसने एग्जांपल लिया है IDENTITY टेन टेन फाइव, इसका मतलब है स्टार्ट करना है हमको पंद्रह से और पाँच पाँच के हिसाब से इंक्रीज करना है। तो पहले टेन आ गया, फिर पाँच पंद्रह आ जाएगा, ऐसे फिर बीस आ जाएगा, ऐसे क्या हो जाएगा, ये इंक्रीज करता जाएगा। ये किसकी है, ये sql सर्वर की बात है, ठीक है। और डेटा किस हिसाब से इंसर्ट करेंगे, इंसर्ट कर दो पर्सन टेबल में, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, आईडी वाईडी वो सब क्या करेगा, अपने आप उठा लेगा। लास्ट जो भी एंटर्ड थी उससे नेक्स्ट वो उठा लेगा, ठीक है। और बस ध्यान ये रहे, अगर IDENTITY जो भी, या अगर दो वैल्यू लिखा है तो वो उसके हिसाब से उठाएगा, और सिंगल वन वन लिखा है तो एक एक इंक्रीज कर देगा और नेक्स्ट उठा लेगा, ठीक है। उसके बाद सिंटेक्स फॉर एक्सेस में क्या कैसे लिखेंगे, सेम है ऑलमोस्ट, ठीक है। यहाँ पे AUTO_INCREMENT keyword है, ठीक है, वहाँ पे auto increment auto underscore increment था, ठीक है, यहाँ किस में, माई sql में, ठीक है। और यहाँ पे क्या था, IDENTITY, और यहाँ पे क्या है, AUTO_INCREMENT keyword है, ठीक है। Auto increment keyword by starting value क्या होगी, वन होगी, और एक के हिसाब से क्या करेगा, इंक्रीज करता जाएगा। बाकी सेम चीजें हैं, ठीक है। और ऐसे ही अगर इंसर्ट किया है, इसमें भी देखो AUTO_INCREMENT दो पैरामीटर ले रहा है, दो पैरामीटर में स्टार्टिंग वैल्यू और दूसरा क्या बता रहा है कि इंक्रीमेंट किस हिसाब से करना है हमको, कितने गैप में इंक्रीज करते जाना, ठीक है। इंसर्ट करेंगे, अपने आप डेटा इंसर्ट हो जाएगा, और जो भी प्राइमरी की है, जो भी जिसके ऊपर AUTO_INCREMENT लगाया वो अपने आप ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, उसमें डेटा एंटर करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद सिंटेक्स फॉर ओरेकल, ओरेकल क्या बोलता है, ओरेकल डायरेक्टली हम ओरेकल में सीधा, अ, AUTO INCREMENT नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम सीक्वेंस ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। तो हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे किसका, ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे AUTO_INCREMENT का, ठीक है। मीन्स हमें ऑटो में इंक्रीमेंट करना है। तो हमने क्या करा है, एक सीक्वेंस बनाया है और ऑब्जेक्ट का नाम क्या लिखा है, सीक्वेंस अंडरस्कोर पर्सन, ठीक है। और मिनिमम वैल्यू क्या होना चाहिए, वन, स्टार्टिंग विद एक से स्टार्ट होना चाहिए और एक से बढ़ना चाहिए। और कैचे टेन का मतलब दस, दस रोज वो होल्ड करके रखेगा, ठीक है, वन एट ए टाइम। यही क्या मतलब है, ये हमने ओरेकल में किस हिसाब से करेंगे, क्रिएट सीक्वेंस हम, अ, करेंगे सीक्वेंस ऑब्जेक्ट के हिसाब से। ये हमने बना लिया। जैसे ही हम डेटा इंसर्ट करेंगे जब क्वेरी चला के, तो उसमें क्या है, जो भी ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया था पर्सन्स डॉट नेक्स्ट वैल्यू, ठीक है, इसमें अपने आप इसके हिसाब से मीन्स अपने आप क्या करेगा वो डेटा उस ऑब्जेक्ट के हिसाब से नेक्स्ट में जो भी लास्ट इंसर्टेड होगा वो उसके हिसाब से वैल्यू को फैच कर लेगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये हम किसमें कर रहे हैं, हम ओरेकल में कर रहे हैं। तो डायरेक्टली पॉसिबल नहीं है, बस हमें सीक्वेंस ऑब्जेक्ट बनाना है, सीक्वेंस ऑब्जेक्ट को डायरेक्टली हम उसके, उसको कॉल कर सकते हैं। ये यहाँ पे फंक्शन की तरह काम कर रहा है, ठीक है। तो यही क्या था हमारा AUTO_INCREMENT था, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे sql डेट्स, ये आप लोग एक बार देख के आना। और मैं फिर से आपको एक बार फिर से रिमाइंड करवा रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद।